फ्रेंड्स, हम केक बना रहे हैं, उसके लिए इसमें हम डालेंगे एक कप मैदा। केक हम ग्लासेस के लिए बना रहे हैं तो एक कप मैदा डाला मैंने इसमें। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच baking soda. हमेशा बेकिंग में मेजरमेंट को फॉलो के फॉलो किया करें। एक छोटा चम्मच baking powder, one teaspoon baking powder. अब हम इसमें डालेंगे वन बाय फोर टी स्पून नमक, एक कप मैदा, एक छोटा चम्मच baking powder, आधा छोटा चम्मच baking soda, एक चौथाई छोटा चम्मच नमक। खुश्क अज्जा को मिक्स कर लें। आधा एक चौथाई कप चीनी, एक चौथाई कप चीनी डाली। अब हम इसमें डालेंगे one by three cup two tablespoon cocoa powder. फिर हम डालेंगे one by three cup oil. तो डाल दिया दो table spoon cocoa powder. अब हम इसमें डालेंगे one by three cup oil. Vegetable oil ही लीजिएगा, केक में कोई और तेल नहीं इस्तेमाल करिएगा। वन टीस्पून vinegar डालेंगे एक कप दूध में। ये हम बटर milk बना रहे हैं। दूध में vinegar को मिक्स करें। सुरखा, एक छोटा चम्मच सुरखा, एक कप दूध। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच vanilla essence, एक छोटा चम्मच vanilla essence. अब हम धीरे धीरे करके इसमें दूध डालते जाएँगे और मिलाते जाएँगे। एक कप मैदा, एक कप एक छोटा चम्मच baking powder, आधा छोटा चम्मच baking soda, एक चौथाई छोटा चम्मच नमक और एक one by three cup oil, आधा कप चीनी, एक cup milk, एक छोटा चम्मच सुरखा, एक छोटा चम्मच vanilla essence. सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लें, मिक्स कर लें। थोड़ा थोड़ा करके दूध डालते जाएं। टोटल एक कप ही दूध जाएगा इसमें। पर जब भी डालें हमेशा पहले खुश्क अज्जा को मिक्स करें और जो गीले हैं जो अज्जा हैं वो धीरे धीरे करके डालें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि ये बिल्कुल सही है। केक की कंसिस्टेंसी हमेशा सेमी थिक बैटर होना चाहिए, जैसे कि ये है। अब हम पैन लेंगे, इसको अच्छे से तेल लगाएंगे। आप चाहें तो बटर पेपर डाल दें, मेरे पास है पर मैं हमेशा ग्रीस करके ही केक डालती हूँ। अब हम इसमें बैटर डाल देंगे, केक का मिक्सचर डाल दें। और मैंने पैन गरम करने के लिए रख दिया था, उसमें नमक डाला था और स्टैंड डाला था। दस मिनट गरम करें मीडियम फ्लेम पे और हमेशा नमक डाला करें। नमक से जो होती है हीट बराबर फैलती है, तो नमक बराबर हीट फैलाने में काम आता है। अब हम इसमें केक पैन डालेंगे। पैन गरम है तो हाथ संभाल के अब हम इसमें ढक देंगे और 30 मिनट पकाएंगे मीडियम हीट पे। बीच बीच में आप चाहें तो खोल कर चेक करके देखें और इस टूथपिक डाल के देखें, अगर वो साफ़ आए मतलब केक बेक्ड हो गया है, अगर साफ़ नहीं आए तो मतलब केक कच्चा है। तो तीस मिनट हो गए हैं, मैंने टूथपिक डाली, ये देखें साफ़ है, हमारा केक पक गया है। हमेशा टूथपिक सेंटर में डाल दिया करें क्योंकि साइड से हमेशा जल्दी पक जाती हैं, सेंटर कच्चा रहता है। तो इसीलिए हमेशा टूथपिक सेंटर में डाल के देखा करें, साफ़ आए तो मतलब केक पक गया है। अब हम कोई भी गिलास या कटर लेंगे और उससे केक को कट कर लेंगे। केक को काटें और ये हम शार्ट ग्लासेस में डालेंगे इस केक को। केक को ग्लासेस में डालते जाएँ और इसी तरह हम दूसरा काटेंगे, दूसरे स्लाइसेस। तो ये भी मैंने निकाल दिया, इसको भी हम ग्लास में डाल देते हैं। ये देखें, ये 300 सौ एम एल whipping cream है जिसको मैंने थोड़ा बीट किया था। अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून जितना कंडेंस milk. आप चाहें तो कंडेंस milk ज़्यादा भी डाल सकते हैं, वन बाय फोर कप जितना डाल सकते हैं, मतलब फोर टेबल स्पून जितना, पर मुझे मीठा सही लग रहा था तो मैंने दो टेबल स्पून ही डाला है। और इसको अच्छे से बीट कर लेंगे जब तक पीक्स नहीं बन जाते। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखें पीक्स बन गए हैं। तो एक पाइपिंग बैग और नोज़ल लेंगे और उसमें ये whipping क्रीम डाल देंगे। अगर कोई पाइपिंग बैग नहीं है तो कोई भी दूध की थैली या ले लें, प्लास्टिक बैग ले लें और उसमें whipping क्रीम डाल के होल करके और फिर डेकोरेट करेंगे हम ग्लासेस को whipping क्रीम से। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। अब हम इसकी एंड काटेंगे और फिर इसको ग्लासेस में डेकोरेट करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। हमें चाहिए केक, whipping क्रीम और चॉकलेट चिप्स। चॉकलेट चिप्स नहीं है तो कोई फ्रूट से गार्निश कर लें, फ्रूट्स मैंगो से, रेड चेरी से, जिसे आपको अच्छा लगता है उससे गार्निश कर लें। तो ये देखें मैंने इसमें whipping क्रीम डाल दी। अब इसके ऊपर हम फिर से चॉकलेट चिप्स डालेंगे और इसके ऊपर अब हम इसके ऊपर अब हम ये दोबारा से केक डालेंगे। मैंने और पीसेस केक के काटे थे तो मैंने पतला करके सेंटर से कट कर लिया था, तो ये पतले स्लाइसेस मैंने बनाए हैं। इसके ऊपर whipping क्रीम डाल दें। ये देखें कितनी अच्छे से बीट हुई है हमारी whipping क्रीम। इसके ऊपर हम डालेंगे चॉकलेट चिप्स और फिर गार्निशिंग आपके अपने ऊपर है, जैसे चाहें वैसे सजाएं केक को। तो मैंने और whipping क्रीम डाल दी, इसके ऊपर चॉकलेट चिप्स डाल देते हैं, देखने में खूबसूरत लगेगा और फ्रूट से तो और ज़्यादा खूबसूरत लगेगा देखने में। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। कोई भी सवाल हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button. Thank you.